है हैं ली 52 और ली 52 डियस को जो भी टैबलेट्स और जो यह सीरप्स है इनके बार में आपको complete जानकारी मिलेगी इसके अंदर के क्या composition है दोनों में क्या difference है इसके अलावा क्या फायदे हैं इन टैबलेट्स और सीरप्स को जब आप योज करते हो तो उसके बार में बात करेंगे इसके अलावा क्या side effect देखने को मिल सकते हैं कितना dose में आपको लेना चाहिए और क्या सही तरीका है इसका योज करने का तो complete जानकारी आपको इस video मिलेगे तो वीडियो को कर लेते हैं start बात कर लेते हैं जो यह ली 52 है और ली 52 डी एस है चाहे वह यह tablet हो या syrup हो दोनों में same composition और यह जो और इसके अंदर के composition के बार में तो यहां पर आप composition देखे सकते हो मैं आपको one by one बता दूंगा एक एक composition के बार में बात करेंगे उनका क्या फायदा है तो जो लोग भी इस tablet का use करते हैं इसका पहला तो use होता है है Hepatitis के लिए है Hepatitis यानि जो आपका liver होता है उसमें swelling आ जाता है यानि inflammation होने के वज़े से होता है लिवर में तो इस tablet का use किया जाता है और इसके अंदर आपको हीमसरा जो के पहला ही composition है देखने को मिलता है वो ठीक करने का काम करता है जो आपके liver में inflammation हुआ है इसके अलाबा इनका use किया जाता है चाहे वो syrup हो चाहे वो tablet हो दोनों को ही use किया जाता है fatty liver में fatty liver को ठीक करने के लिए इसके अंदर आपको अर्जोना देखने को मिलेगा जैसे कि यहां पर आप देख सकते हो तो यह अर्जोना का काम है कि जो आपका लिवर फैटी हुआ पड़ा है उसको कम करने के लिए इसके लावा जो जॉन्डिस है एगें लिवर में सूजन हो जाता है क्योंकि बिलू रिबिन का लेवल हाई हो और इसके लिवर हो जाते हैं जैसे आप बाहर का फास्ट पूर काते हो जैसे बर्गर चौम मोमुस यह सब खाने को जैसे हमार है ना टॉक्सिन जमा हो जाते हैं जो कि अच्छे नहीं होते हैं तो यह इसके अंदर जो आपको देखने को मिलेगा कशा मर्दा यह जो कशा मर्दा आप देख रहे हो इसका काम है कि जो भी टॉक्सिन जमा है लिवर के अंदर हान्फुल उसको हटा देने के लिए किलियर कर देने के लिए है और हमारे liver को एकदम healthy रखें तो में यहां पर आप live क्यों सुन रहे हो विकाज यह liver के लिए में focus इनका liver पर है liver के अलावा और भी कामगी जैसे हीमसरा जो था वो हेपाटाइटी इसके अलावा डाइजेस्टिव डिसॉर्डर को भी ठीक करता है तो इस तरीके से अभी और भी हम बात करेंगे इसके अलावा जो है इंप्रूफ करता है डाइजेशन को यानि जो आप खाते पीते हो तो जो हमारा डाइजेशन होता है वो ठीक नहीं रहता तो तो उसको यह सीरफ और यह tablet यह ठीक करता है बिकाज इसके अंदर बिरंजासीपा है, अब यहां पर बिरंजासीपा देख रहा हो यह जो कि 7th नमर पर है, इसका काम है कि जो आपका digestion है उसको ठीक करें, इसके अलाबा जो अल्कोहल पीने के वज़े से जो लिवर डैमेज हो ज सब्सक्राइब हो चुका है उसको रिकावर करें इसके अलावा इसके अदर एक और जो आप देख सकते हो यहां पर जावुका यही है कि आपको तो उसको चुछ रहा दिलाता है जिसके वज़े से आप वाश्रूम एकदम के लिए अच्छे से कर पाओ बात कर लेते हैं कि जो है वो डोस के लिए कि कितने डोस में देना चाहिए और यह भी है कि इसका योज के जाता है वेट गें करने के लिए विकास जो है अपका ठीक कर बहुर्र के बनागें तो आपको भूक लगने लगेगी अपटाइट वो कंडिशन होते हैं जिसमें आपको भूक ने लगता है कि ये दॉत अप words काणने को आपको बहुख चाहिए फिस इसके आपको जरुरत है तो उनसे डॉक्टर की सला से यूज करें और दोनों को ही टू-टाइम डॉक्टर जो है वो प्रिस्क्राइब करता है और जो सीरप है टैबलेट तो हमें पता है कि खाने के बाद यूज करें बट जो सीरप है इसको अगर हम बात करें तो 55 ml आपको खाने से पहले अगर आप यूज कर रहे हो तो बैटर है जो यह सब सीरफ होते हैं वह सब खाने से पहले यूज करने से बैटर होता है बट यह निकि एकदम आप खाली पेटो हलका-फुलका मतलब जैसे कि कुछ भी थोड़ा बहुत खाय हुए हो उसके बाद इसको खालो मत खाना हमने से पहले बहुत को इसे के एलर्जिक रreaction हो जो यह नैयुक्त फैल देखने शललों। बट मुस्टी लोग जो है वो यूज करते हैं जिम वाले यूज करते हैं नॉर्मल जो लोग है वो यूज करते हैं अपने लिवर को अपने डाइजिस्टिव सिस्टम को ठीक रखने के लिए तो